नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9NEWS। इस वक्त मेरे साथ आकाश मौजूद हैं। इनसे चर्चा करने की कोशिश यही करेंगे कि यूपी में जिस तरह से कांग्रेस पार्टी तैयारियां कर रही हैं उस पर हम लोगों ने काफ़ी बातचीत किया, लेकिन आज जो सबसे बड़े मुद्दे हैं वो ये कि प्रशांत किशोर को लेकर ये कहा जाता है कि कहा जा रहा है कि उन्होंने जो है सलाह दिया है priyankaGhandhi को, और वो ये कि अमेठी और रायबरेली से वो चुनाव लड़ें ताकि वो राहुल गांधी जो 2019 के लोकसभा चुनाव में हार गए थे उसका बदला ले सकें और ख़ास करके कांग्रेस पार्टी को मजबूत कर सके। इसके साथ साथ बात करने के बाद हम लोग अब्बा जान पे भी आएंगे, जो आज Yogi के मंत्री के साथ साथ तमाम ऐसे कई बेशर्म नेता हैं जो बेतुका बयान दे रहे हैं, जिससे हमारे समाज में नफरत फैलाई जा रही है, जो देश के लिए नहीं लोकतंत्र के लिए सही नहीं है। आकाश, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और सबसे पहला सवाल ये है, वो ये कि कांग्रेस के तरफ से अब ये कहा गया है कि प्रियंका अगर अमेठी और रायबरेली से चुनाव लड़ते हैं तो वो अपने भाई का बदला ले पाएंगे। भाई का बदला का मतलब ये कि 2019 में लोकसभा चुनाव हुए थे, अमेठी से राहुल जी चुनाव लड़े थे और वो हार गए थे। वायनाड से भले ही वो अभी संसद है क्योंकि दो जगह से उन्होंने लड़े थे। तो कहा जा रहा है कि प्रशांत किशोर ने ये राय दिया है, ये सलाह दिया। आपको क्या लगता है कि इज इट पॉसिबल?
देखिए आसिफ, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया मुझे यहाँ पे बुलाने के लिए।
Thank you.
आ, इस बारे में मैं बात ये करना चाहूँगा कि इस बात को बताने के लिए हमें प्रशांत किशोर की ज़रूरत नहीं है। ये एक ऐसी बात है जो बहुत आम है कि अगर यूपी में आ, कांग्रेस को जीतना है तो उनके पास अमेठी और रायबरेली सबसे अच्छे ऑप्शंस हैं। हालांकि हमने देखा था कि पिछले चुनाव में कांग्रेस जो है वो राहुल गांधी जो हार गए थे, सबको काफ़ी ज़्यादा धक्का लगा था, जिसकी वजह से अब ये ये अटकलें लगना शुरू हो चुकी थी कि क्या अब अमेठी और रायबरेली भी उनके पास हैं कि नहीं है। लेकिन मेरा मानना यही है कि अगर प्रियंका चाहती हैं कि वे यूपी से चुनाव लड़ें तो उन्हें अमेठी या रायबरेली में से ही कुछ चूज करना चाहिए, क्योंकि ये दो इनके पास अच्छे ऑप्शंस हैं।
लेकिन आकाश, सवाल ये है ना कि अगर आप बदला 2019 लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव में आम आसमान जमीन के फर्क होते हैं, एक बात। दूसरी बात, जिस तरह से मैं आपको एग्जांपल दे देता हूं ताकि आप ज़्यादा बेटर बोल पाएंगे।
हम्म।
छत्तीसगढ़, राजस्थान और छत्तीसगढ़, राजस्थान और मध्य प्रदेश में चुनाव होने वाले थे लोकसभा चुनाव से पहले, लेकिन यहाँ पे कांग्रेस ने जबरदस्त विधानसभा चुनाव में अपना जो है प्रदर्शन किया और सरकारें बनाई।
हम्म। हम्म।
भले बाद में मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार गिर गई, लेकिन उसके बाद जब लोकसभा चुनाव होने वाले थे तो लोगों को लगा कि अब कांग्रेस जाग गई है और वो टक्कर दे पाएगी, लेकिन तीनों राज्यों में कांग्रेस का सुपड़ा साफ हो गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो क्या वही बात मेरा पूछना है कि 2019 में जिस तरह से अमेठी से राहुल गांधी हार गए, तो क्या जरूरी थोड़ी ना है कि 2022 में वापस कर लेंगे?
हम्म। हम्म।
बिल्कुल सही कहा आसिफ आपने। देखो, आपने मध्य प्रदेश और राजस्थान का जो उदाहरण दिया, उनका उदाहरण आप यूपी के साथ जोड़कर नहीं देख सकते, क्योंकि यूपी में जो अभी वहाँ की जो पूरी अभी सिनेरियो है वो बहुत अलग है उन दो स्टेट से। ऐसा क्यों? क्योंकि उस समय आप देखो राजस्थान और मध्य प्रदेश में bjp का जो हाथ था वो इतना सख्त नहीं था, वहाँ पे उनकी इतनी पकड़ नहीं थी।
हाँ, बिल्कुल।
लेकिन अगर यूपी की बात की जाए तो यूपी में Yogi जी का हाथ पकड़ा, जो उनकी हाथ की पकड़ है उसे मजबूत कहें ऐसा गलत नहीं हो सकता, क्योंकि यूपी में Yogi जो हैं वो काफ़ी दमदार कैंडिडेट ज़रूर हैं और कहीं ना कहीं कांग्रेस के लिए सबसे बड़े जो अभी ओपोनेंट है वो वही हैं।
और बिल्कुल आ,
और इसी वजह से मैं मानता हूं कि यूपी में जो है कांग्रेस को काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी और हर कदम को बड़ा फूक फूक के रखना पड़ेगा, तभी जाके वहां पे वो फतेह कर सकते हैं।
बिल्कुल यही वजह है कि तैयारियों में जुटी हुई है। लेकिन अब सवाल ये है, जैसे आपने मुख्यमंत्री Yogi आदित्यनाथ जी का जिक्र किया आकाश, तो मैं लेता हूं कि अमित शाह, जेपी नड्डा जी वो लगातार तो उनकी तारीफ कर ही रहे हैं, लेकिन मेरा सवाल ये है कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल अलीगढ़ आए और उन्होंने कहा कि सीएम Yogi सिर्फ मुख्यमंत्री नहीं, एक सबसे बेहतरीन मुख्यमंत्री है।
हम्म। हम्म।
तो मेरा अब सवाल ये है और जानने की मैं कोशिश ये करता हूं कि आखिर कहने के पीछे क्या वजह है? क्या विकास के कामों पे या जिस तरह से यूपी में काम किया उस बेस पे वो उनकी तारीफ कर रहे हैं, या फिर वो जो जिस तरह से बयान देते हैं, जिस तरह से किसी एक कम्युनिटी को टारगेट करते हैं, उस हिसाब से तो नहीं वो बेहतरीन है?
हम्म। हम्म। देखिए, जो बेहतरीन वाली बात आप कर रहे हैं, काम की बात हम ज़्यादा नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये बात किसी से नहीं छुपी है कि yogi sarkar ने डेवलपमेंट कितनी की है और ग्राउंड लेवल पर काम कितना किया है, उनके पास इसका शायद ही कोई चिट्ठा पिट्ठा होगा।
हम्म,
ज़्यादा जो चीज़ वहाँ पे चलती है और जो bjp की इन जनरल स्ट्रेटजी रहती है वो यही है कि प्रमोशन जितना हो सके उतना किया जाए, लोगों में जितना ज़्यादा जोड़ा जा सके जोड़ा जाए और जागरूकता चाहे वो सच हो या झूठ वो फैलाई जाए।
बिल्कुल, जागरूकता। हम्म,
और यही काम Yogi जो है वो अच्छा सा करते आ रहे हैं। मोदी जी ने बहुत अच्छा किया था।
बिल्कुल।
काम की जहां तक बात की जाए तो yogi sarkar ने काम कुछ खास नहीं किया हुआ है, ये बात किसी से नहीं छुपी।
एग्जैक्टली, लेकिन अब सवाल ये है ना आकाश कि Yogi के मंत्री चुनाव जब भी आते हैं तो नेताओं का जो है बेतुके बयान आ ही जाते हैं, लेकिन आज लेकिन अब आज का जो समाज है, जो हमारे युवा है, उसके बीच में इस तरह का नफरत फैलाना, किसी एक जाति को, किसी एक कम्युनिटी को टारगेट करना किस हिसाब से सही है, वो कैसे मैं आपको बताता हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
Yogi ने तो बयान दिया ही दिया, बेतुके बयान वो बताऊंगा, लेकिन उनके मंत्री ने आज बयान दिया है कि akhilesh yadav थू फेंक कर उसको चाटते हैं।
हम्म।
priyankaGhandhi पे उन्होंने कहा कि वो चांदी के प्लेट की जो है पैदा हुई है। तो इस तरह से किसी पे टारगेट करना, पर्सनल टारगेट करना, राजनीति में बयान आरोप प्रत्यारोप लगते हैं, लेकिन पर्सनल टारगेट करना इसको किस तरह से देखते हैं, वो भी तब जब कोई मंत्री संविधान पद पे बैठे हुए हो।
हम्म। हम्म। बिल्कुल सही कहा आपने। देखो, विडंबना सबसे बड़ी हमारे देश की ये है कि जो ये हेट स्पीच की हम बात करते हैं, ये बड़ा कंसेप्चुअल बना दिया गया है, ये बहुत ही एक्सेप्शनल हो गया कि इन लोगों पर ये हेट स्पीच लागू होगी और इन लोगों पर ये हेट स्पीच नहीं लागू हो सकती।
एग्जैक्टली, बिल्कुल। हम्म,
bjp के कई मंत्री ऐसे हैं जो इस तरह के बयान देते हैं जो सीधे सीधे हेट स्पीच की कैटेगरी में आते हैं और उन पर मुकदमे होने चाहिए। जैसा हम देख रहे हैं कि कई लोगों पर चल भी रहे हैं, जबकि उनकी इतनी हेट स्पीच है भी नहीं।
Exactly.
तो जो ये जो ये सेलेक्टिव हेट स्पीच का जो ये तरीका है ना, ये बहुत गलत चल रहा है।
हाँ।
और कहीं ना कहीं जो bjp की मंत्री हैं उनको ये बात पता है कि हम पे कुछ नहीं होने वाला, चाहे हम कुछ भी बोल लें, और इसी वजह से वो ऐसे ऐसे बयान दे के लोगों को भड़काते हैं। लोगों को ये समझना चाहिए कि इस तरह की बातों को नकारें, इस तरह की बातों को क्रिटिसाइज करें और इस तरह की बातों को बिल्कुल भी तुलना दें।
लेकिन अब आकाश, सवाल ये है कि चलिए Yogi के मंत्री ने बयान तो दिया तो दिया, Yogi जी खुद कह रहे हैं कि ये, ये जो राशन है लोगों तक पहुंचते थे, गरीबों तक उन्होंने पहुंचाया, ये उनका पर्सनल बयान है, वो कह रहे हैं कि वो दावे कर रहे हैं, हकीकत वो आप बखूबी जानते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि 80 करोड़ युवाओं, 80 करोड़ लोगों को जो है राशन दिए, इसका मतलब 80 करोड़ लोग आज हमारे देश में गरीब हैं।
हम्म।
तो अब सवाल ये है कि अब्बा जान के समर्थन करने वाले, उसको चाहने वाले लोग पहले खा जाते थे, गरीबों तक राशन नहीं पहुंचता था।
हम्म।
ये Yogi जी का बयान किसी एक कम्युनिटी पे, किसी एक समाज पे आपको नहीं लगता कि टारगेट किया जा रहा?
बिल्कुल बिल्कुल आसिफ, मैंने आपसे पहले भी बात बोली कि ये हेट स्पीच है और ये कहीं ना कहीं एक धर्म के लोगों को टारगेट किया गया है और उनको नीचा दिखाने की कोशिश की गई है। और ऐसा जो है ये गेम आज से नहीं, ये कई सालों से चलते आ रहे हैं, जहाँ पे ये इस तरह की बयानबाजी करते हैं और लोगों को भड़काने का काम करते हैं। लोगों में इस तरह की धारणा बनना शुरू हो जाती है कि ये हमारे साथ है और वो हमारे दुश्मन है, और इस वजह से जो है लोगों का तो कोई मुनाफा होता नहीं, हमने तो देखा नहीं ना उनको कुछ आ, मिलता है, ना उनकी कोई तरक्की होती है, ना उनके बच्चों की तरक्की होती है, ना उनकी फैमिली की तरक्की होती है। हाँ, जो पॉलिटिशियंस है इनकी जेबें जरूर भर।
हाँ, तो आकाश, सवाल ये है कि फिरोजाबाद में बच्चे मर रहे हैं, लेकिन Yogi एक तरफ ये बयान दे रहे हैं और उनको जो है आज बच्चे जिस जो इलाज के लिए तड़प रहे हैं, जो हॉस्पिटल तक नहीं पहुंच पा रहे हैं, उन्हें बेड तक नहीं मिल रहे, तो वो दि-, दिखाई नहीं दे रहा।
हम्म।
मोदी जी आए, उन्होंने इस पे भी चर्चा नहीं किया, लेकिन Yogi की तारीफ कर रहे हैं, लेकिन आज जो यूपी में लोग मर रहे हैं उस पर क्यों नहीं बातें हो रही?
हम्म। देखिए आसिफ, इसमें जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो यही है कि यूपी हमेशा से अपना डेटा छुपाता रहा है। वहाँ पे जो आंकड़े आते हैं वो हमेशा गलत बताए जाते हैं, कई बार तोल मोल करके आंकड़े बताए जाते हैं ताकि Yogi जी की और यूपी की छवि बाकी स्टेट से बढ़िया रहे, बाकी स्टेट से अच्छी रहे। और यहाँ पे भी कुछ ऐसा ही हो रहा है कि अभी जो इस तरह की बातें होती हैं या इस तरह की चीज़ें यूपी में होती हैं वो बहुत आसानी से दब जाती है। हमने देखा कि बड़े बड़े जो आ, हादसे हो गए यूपी में वो सामने इतने ना आ पाए।
सेकेंड वेव में, बिल्कुल।
हाँ, वो जो है आप हाथरस की बात कर लीजिए, कोरोना से बात करिए, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको दो दिन के बाद किसी ने कवर भी नहीं किया और वो बात कैसे ठप हो गई।
हाँ, एग्जैक्टली। या फिर उन्नाव का मामला ही ले ले, बिल्कुल।
हाँ, बहुत सारे ऐसे मामले हैं। तो यूपी हमेशा से चीज़ों को छुपाने के लिए जो है माना गया है, जाना गया है, और ऐसा ही वो कर रहे हैं।
और
विकास के समय भी, भी जब उनका हुआ है, हालांकि हम उन्हें सपोर्ट नहीं करेंगे, लेकिन जो तरीका था वो भी वो भी सारा छुपाया गया।
हाँ, इसमें कोई शक नहीं है, यही वजह है कि आज तमाम नेता जो है उनको कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अब देखना होगा जैसे जैसे चुनाव के दिन नज़दीक आते जाएंगे, ये बयानों नेताओं का जो बयान है, जो बोल बिगड़ रहे हैं, इस पे देखना ये भी होगा कि कार्रवाई कब होगा।
हम्म।
जिस तरह से आकाश ने कहा आपको कि लोग नेताओं का यही नैरेटिव ही रहता है कि मुद्दे पे कम और लोगों को भरम में इस तरह से फैलाएं ताकि हिंदू मुस्लिम हो सके।
हम्म।
अब देखना होगा कि इस पर कार्रवाई कब होती है। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी खबरों के लिए देखते रहे SPN9news। नमस्कार।